नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the GS platform YouTube channel में। तो आज मैं आपके लिए करंट अफेयर का पार्ट नंबर 27 लेकर आया हूँ। इससे पहले मैंने 26 पार्ट पोस्ट कर दिए हैं, अगर आपने वो पार्ट नहीं देखे हैं तो आप उन सभी पार्ट्स को देख लीजिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आप हमारे इस चैनल the GS platform को इस तरह से सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इसमें देखिए है करंट अफेयर का पार्ट 27, सॉरी। तो देखिए यहाँ पर 19 से 20 दिसंबर के बीच जो भी करंट अफेयर बनी है उनको यहाँ पे मैंने शामिल किया है। तो देखिए पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस कब मनाया गया? तो देखिए इसका आंसर है 20 दिसंबर। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकता दिवस कब मनाया गया? 20 दिसंबर को मनाया गया है। अगला क्वेश्चन आपका है, एप्पल कंपनी में भारत ने किसी कंपनी का प्रमुख बनाया है? देखो एप्पल कंपनी ने भारत में उस कंपनी का प्रमुख व्यक्ति मिशेल कालोम को बनाया है। ठीक है, एप्पल एक अमेरिकी कंपनी है जिसकी सीईओ टिम कुक हैं। ठीक है, नेक्स्ट है Miss India USA, Miss India USA 2017 का खिताब किसने जीता? श्री सैनी ने जीता है। श्री सैनी यूएसए में रहती हैं तो मिस इंडिया यूएसए का खिताब इन्होंने जीता है। नेक्स्ट आपका है गुवाहाटी में आयोजित नेशनल जूनियर बैडमिंटन में अंडर 17 तथा अंडर 19 के एकल खिताब किसने जीते हैं? तो देखिए जूनियर बैडमिंटन की टीम है, जूनियर बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं अकर्षी कश्यप। अकर्षी कश्यप ने ये दोनों खिताब जीते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, हाल ही में अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया गया? तो देखिए यहाँ पर आंसर आपका है 18 दिसंबर, यानी 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाया गया है। अगला क्वेश्चन है, विश्व में सबसे तेज non stop solo navigation. Solo navigation का मतलब होता है अकेले ही आ, वो करना, नाव चलाना या कोई भी आ, पानी वाला जहाज जो भी चीज़ है। ठीक है, तो विश्व में सबसे तेज स्टॉप सोलो नेविगेशन का विश्व रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो स्टीमर या नाव चलाना जो भी है, तो वो देखो फ्रैंकोइस गैबर्ट ने बनाया है, फ्रांस की जो है। इन्होंने बयालीस दिन 42 डेज लगातार नेविगेशन की है। ठीक है, नेविगेशन का मतलब होता है कि समुद्र में किसी भी नाव या स्टीमर या बोट की सहायता से एक जगह से दूसरी जगह तक जाना, वो नेविगेशन है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, न्यायग्राम, न्यायग्राम परियोजना की आधारशिला हाल ही में किसने रखी? तो श्री रामनाथ कोविंद ने रखी है, जो कि इलाहाबाद में रखी गई थी। यूपी के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा क्वेश्चन है ये। तो उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद उच्च न्यायालय के पास ही न्यायग्राम परियोजना की आधारशिला रखी गई है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जी सिने अवार्ड, जी सिने अवार्ड में हाल ही में जो दिए गए हैं उसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म किसे दिया गया है? तो गोलमाल अगेन। ठीक है, अब देखिए दो क्वेश्चन ऐसे यहाँ पे मैंने शामिल किए हैं जो पिछली बार किसी न किसी तरह से मिस्टेक से गलत हो गए थे या उसमें कुछ सुधार की गुंजाइश है। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, इससे पहले वाले ही वीडियो में जिसमें मैंने बता दिया था कि बीजेपी को हिमाचल प्रदेश में 68 सीटें मिली हैं। तो देखिए, वहाँ पे ये चीज़ हमने गलत बोल दी थी। आंसर तो आपका यही है कि कुल सीटें 68 हैं और बीजेपी को 44 सीटें मिली हैं, यानी चवालीस सीटें बीजेपी को मिली हुई हैं, ठीक है। तो एक बार और एक क्वेश्चन रॉन्ग हो गया था, वो था कि प्रसिद्ध व्यास सम्मान 2017 ममता कालिया को किस रचना के लिए दिया गया। तो ये तो सही है कि प्रसिद्ध प्रसिद्ध व्यास सम्मान ममता कालिया को ही मिला है, लेकिन उनकी रचना का नाम दुखम सुखम है। दुखम सुखम, उनकी रचना का नाम वहाँ पे दुखम दुखम लिखा हुआ था, तो आप सही कर लेंगे, दुखम सुखम सही होगा, ठीक है। तो ये दो क्वेश्चन मैंने आपके करेक्ट कर दिए यहाँ पर, ठीक है। कुछ जागरूक मित्रों ने वहाँ पर कमेंट भी किया था कि सर ऐसा नहीं, यहाँ पे दुखम सुखम है या फिर चवालीस सीटें हैं, वहाँ पर उन्होंने सही किया था, तो बड़े ही प्रसन्नता हुई ऐसा जानकर कि काफ़ी जागरूक भी यहाँ पर हैं। आगे देखिए एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन उत्तर प्रदेश की पॉइंट ऑफ व्यू से, उत्तर प्रदेश का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस राज्य में हाल ही में वहाँ की सरकार ने यूपी कोका विधेयक 2017 पारित करने जा रही है। तो मतलब यूपी कोका विधेयक कौन से राज्य में पारित होने जा रहा है? तो देखिए यूपी कोका विधेयक उत्तर प्रदेश में ही पारित होने जा रहा है। तो देखिए बता दूं क्या है, ये संगठित अपराधों के विरुद्ध एक विधेयक है, कानून है, जिसमें व्यक्ति को एक साल की जेल या कुछ भी प्रावधान करने का भी लक्ष्य रखा जाएगा। तो विधेयक पारित करने जा रही है, विधेयक अभी पारित नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पे मैं इन्फॉर्मेशन के लिए आपको बता दूं कि यूपी कोका विधेयक 2017 उत्तर प्रदेश में पारित होने जा रहा है, ठीक है। तो देखिए ये तो यहाँ के इस वीडियो क्वेश्चन है जिसमें मैंने दो क्वेश्चन ऐसे भी आपको बता दिए हैं जो पिछली बार थोड़े मिस्टेक में आ गए थे, ठीक है। और कभी-कभी ऐसा हो जाता है, तो आप लोग कमेंट करिएगा, मुझे काफ़ी खुशी मिलती है कमेंट में इस चीज़ को जानकर कि काफ़ी लोग <clears throat> अवेयर हैं यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए करंट अफेयर का 27 नंबर का जो पार्ट है मैंने आपसे डिस्कस कर लिया है। इसके बाद वेट करिए 28 पार्ट, पार्ट का, और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।